हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग Potential Energy डिस्कस करेंगे, ठीक है। एनर्जी क्लासिकल मैकेनिक्स में you study what mechanical energy, ठीक, energy associated with the system of particles, ठीक है। इसके दो पार्ट है, potential energy and kinetic energy. देखिए kinetic energy तो सिंपल है, वो kinetic energy एक्चुअली दिखता है, समझ रहे हैं, वो विजिबल फॉर्म ऑफ एनर्जी है। ये एनर्जी दिखेगा नहीं, ठीक है, इसलिए इसको समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन हम लोग इसको पूरा क्लास में डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये है एनर्जी ड्यू टू मोशन, ठीक है। Potential energy भी आप पढ़े होंगे six seven seven eight class में, क्या पढ़ते हैं आप? Energy by dint of its position, ठीक है। बट, uh, उस समय हम लोग एक पार्टिकल का बात करते थे, अब तो सिस्टम ऑफ मेनी पार्टिकल भी पढ़ सकते हैं। एक, एक सिस्टम में तीन चार पार्टिकल, दस पार्टिकल भी हो सकते हैं, solar system हो सकता है, ठीक है। solar system में आपको you have star and nine planets. तो अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स का बात करेंगे हम, तो सिर्फ position लिखने से सही नहीं रहेगा, हम कहेंगे by dint of its configuration. Potential energy जो है it characterizes configuration of system और energy which it possesses by dint of the configuration of the system. तो थोड़ा सा ये वर्ड समझेंगे, Potential energy समझने के पहले let's try to understand the word configuration. Energy due to its configuration of the system. ये एनर्जी ड्यू टू मोशन है, मोशन एक विजिबल चीज है, कॉन्फ़िगरेशन भी दिखता है। What is mean by configuration? पहले कॉन्फ़िगरेशन समझें, फिर हम लोग देखेंगे कि what is, how potential energy characterizes configuration, कैसे potential energy configuration को कैरेक्टराइज करता है वो हम लोग स्टडी किया जाएगा, ठीक है। And we will see the definition of potential energy also, and, uh, we will also see how it is measured, कैसे इसको मेजर करते हैं हम लोग, ठीक है। तो हम लोग का आज का टॉपिक Potential Energy है, kinetic energy नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। So let's see what is potential energy. Energy which characterizes is a physical quantity which characterizes configuration. So what is meant by configuration?
हम्म, अगर आप डिक्शनरी में इसका मीनिंग देखेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन का मीनिंग होता है अरेंजमेंट, अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। बट, uh, कोई भी अरेंजमेंट को हम कॉन्फ़िगरेशन नहीं बोल सकते हैं, किसी भी अरेंजमेंट को हम कॉन्फ़िगरेशन नहीं बोल सकते हैं। Basically configuration is arrangement of constituent particle of the system of the system as a result of interaction, ठीक है, over a period of time. ये इसका मीनिंग आपको समझाते हैं। जैसे मान लो इस क्लास में लेट्स से 50 बच्चे हैं सपोज करो, या 50 स्टूडेंट्स। तो हम लोग कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हैं, ठीक है, I have been teaching for last 20 years. तो मैंने देखा है कि जो पहला दिन क्लास असेंबल होता है, when the class assemble for very first day, demo class होता है। शुरू में हम लोग एक दो क्लास डेमो क्लास देते हैं, ठीक है। तो डेमो क्लास में बच्चे कई जगह से आते हैं and they are all, um, stranger to each other, कोई एक दूसरे को नहीं जानता है, ठीक है। अज्यूम कर लेते हैं कि कोई एक दूसरे को नहीं जानता है, वो टीचर को भी नहीं जानता है सपोज करो, ठीक है, वो टीचर को भी नहीं जानता है। तो पहला दिन जब क्लास असेंबल होता है तो उसका अरेंजमेंट कोई इंटरेक्शन का आउटकम नहीं होता है। एज एन, इसको आउटकम लिखो, एज एन आउटकम ऑफ पहला दिन जो क्लास अरेंज होगा वो किसी, क्योंकि इंटरेक्शन तो अभी हुआ ही नहीं है, इंटरेक्शन तो अभी हुआ नहीं है ना, तो पहला दिन जो क्लास का अरेंजमेंट है वो किसी इंटरेक्शन का आउटकम नहीं होगा और उस अरेंजमेंट को हम लोग क्लास का कॉन्फ़िगरेशन नहीं बोलेंगे, ठीक है। उस अरेंजमेंट को हम लोग क्लास का कॉन्फ़िगरेशन नहीं बोलेंगे। कॉन्फ़िगरेशन किसको बोलेंगे? मान लो 8-10 दिन क्लास चला, 10-15 दिन क्लास चला, ठीक है, टीचर ने पढ़ाया, बच्चे भी आपस में इंटरेक्ट किए, ठीक है, जब टीचर थोड़ा लेट आता है तो बच्चे अपना इंटरेक्ट करते हैं, ब्रेक होता है उसमें इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इंटरेक्ट किया, क्लास के बाद इंटरेक्ट किया, तो over a period of time interaction होगा, टीचर भी इंटरेक्ट करेगा, बच्चे भी इंटरेक्ट करेंगे, पूरा सिस्टम आपस में इंटरेक्ट करेगा। फिर आप देखोगे 10-15 दिन के बाद एक क्लास का अरेंजमेंट निकल के आता है जो कि पहला दिन से बिल्कुल अलग होगा। मतलब बड़े सारे स्टूडेंट हैं, अब इस आपस में इंटरेक्ट किया, कुछ लोग मित्र बन गए, ठीक है, मित्र बन गए तो एक साथ बैठे, कुछ दो लोगों में नहीं बना तो एक ए अगर यहाँ है तो बी बहुत दूर है, आपस में पट नहीं रहा है, ठीक है। तो ऐसा अरेंजमेंट हो जाता है कि मतलब हर दिन फिर वही बच्चा वही दिखता है। कई बार ऐसे कोई पुराना स्टूडेंट आता है तो हम लोग बोलते हैं अच्छा अच्छा तुम ये हो, तुम आगे बैठा करते थे या तुम उधर बैठ के सो जाया करते थे, तो ऐसे हम लोग ध्यान में रखते हैं। तो मतलब 10-15 दिन के बाद कन्फिगरेशन बिल्कुल फिक्स हो जाता है, जो पीछे बैठते हैं पीछे ही बैठते हैं, ठीक है, मतलब ग्रुप वाले बना लेते हैं, बैक बेंचर्स का ग्रुप है भाई, ठीक है। तो मतलब बिल्कुल टाइट हो जाता है अरेंजमेंट की, मतलब वो बिल्कुल फिक्स हो गया, वहाँ से लड़ाई कर लेंगे, ठीक है। मतलब अगर कोई <clears throat> किसी के सीट पे आके बैठ जाएगा तो लड़ झगड़ा जाएगा, ये मेरा सीट है, तुम कैसे बैठ गए। तो 10-15 दिन के बाद जो अरेंजमेंट निकल के आएगा वो इंटरेक्शन का आउटकम होता है और उस अरेंजमेंट को हम लोग कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। अब potential energy उस कॉन्फ़िगरेशन को करेक्टराइज करता है, potential energy उस कॉन्फ़िगरेशन को करेक्टराइज करता है, ठीक है। The correct, it characterizes arrangement which comes as outcome of interaction, इसको हम लोग कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं, ठीक है। अब सवाल यह है कि कोई सिस्टम ऑफ पार्टिकल दिया हुआ है या कोई मान लो क्लासरूम भी एक सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स मानते हैं, या कोई solar system दिया हुआ है, ठीक है। अब उस सिस्टम ऑफ पार्टिकल का आप पोटेंशियल कैसे निकालेंगे? How you will find potential energy. Potential energy देखिए एक ऐसा टॉपिक है, इस पर आदमी घंटों बातचीत कर सकता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है। तो सपोज को कोई सिस्टम ऑफ पार्टिकल दिया हुआ है आपको, मान लो you have m1 here, m2 here, m3 here, m4, mi, mn, and say their position is described by this these vectors. ये सिस्टम है, this is a system of particles, say n particles, and I want the potential energy of this system of particle for this given configuration.
I want potential energy of the system of particle for this given configuration. ठीक है, अब कोई भी सिस्टम ऑफ पार्टिकल होता है तो द सिस्टम इज इंटरैक्टिव। भगवान हमेशा ही देखिए इंटरैक्टिव सिस्टम बनाता है, ठीक है। God doesn't make, uh, non interactive systems. जैसे भगवान हम लोग को ही बनाया है, देखिए हम लोग भी इंटरैक्टिव हैं। अगर हम लोग को आँख कान और आँख कान और मुंह बंद करके बैठा दिया जाए कहीं पे तो बड़ा मुश्किल होगा, समझ रहे हैं? कहेगी तो आँख बंद कर लो, कान बंद कर लो, मुंह बंद कर लो, यही तीन चीज़ों से आप इंटरेक्ट कर रहे हो ना, है ना। इंटरेक्शन का यही तरीका है, ठीक है। और भी होता है, मतलब कई बार नोज से भी इंटरेक्ट करते हैं, कोई चीज़ मान लो सूंघ के पता करते हैं क्या मटेरियल है, ठीक है। नोज भी है तो नोज तो खैर बंद नहीं कर सकते हैं, मर जाएगा आदमी, ठीक है। तो और, और इंटरेक्शन का वो भी है, स्किन भी है इंटरेक्शन का एक तरीका, मतलब टच करके पता लगाते हैं हार्ड है सॉफ्ट है, ऐसे भी इंटरेक्शन करते हैं, ठीक है। तो चलो तीन सेंसरी ऑर्गन मान लो हम कहें कि तुम बंद कर लो, मतलब आँख बंद कर लो, कान बंद कर लो, मुंह बंद कर लो, बैठ जाओ ऐसे ही, तो मतलब एक सजा है, समझे। मतलब जेल में एक होता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, तो बहुत बदमाश कैदी होता है, उसको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट एक सेल में बंद कर दिया जाता है, उसमें कोई नहीं रहता है, ठीक है, कोई कुछ नहीं है, बिल्कुल अंधेरा रहेगा और कुछ नहीं रहेगा, न टीवी रहेगा न रेडियो रहेगा, कुछ नहीं, न कोई बंदा रहेगा, तो उसको वैसे बंद करे तो वो बहुत कड़ा सजा माना जाता है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, ठीक है। तो उस टाइप का सजा मिल जाता है। काला पानी का सजा जैसे वीर सावरकर को मिला था, तो वैसा सजा मान लो मिल जाए, तो वो आदमी देखो इंटरैक्टिव है, और इंटरैक्टिव है, उसका नेचर इंटरैक्शन का है, क्योंकि भगवान ने सारा लोगों को इंटरैक्टिव बनाया है, ठीक है। तो हर, हर इवन देखिए स्टार एंड प्लैनेट्स को देखिए, they are also interactive, they are interacting through gravitational force, gravitational force से एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं। सिस्टम ऑफ चार्जेस देख लो, they are interacting through Coulombic force. हाँ, इंटरेक्शन कहीं स्ट्रांग कहीं वीक हो सकता है। Even gaseous system, ideal gas system जिसको आप गैसियस सिस्टम बोलते हो, जो कि आप कहते हैं इंटरेक्शन बहुत नेग्लिजिबल है, तो negligible compare to what, compare to kinetic energy, ठीक है। लेकिन वहां भी इंटरेक्शन है, ठीक है, वॉन डर वाल इंटरेक्शन बोलते हैं, वीक इंटरेक्शन होता है वो, वो वीक इंटरेक्शन होता है, बहुत स्ट्रेंथ उसका कम होता है, ठीक है, but still there is interaction. तो you won't find any natural system where you have the system of particles and, uh, uh, they are non-interactive. No, God doesn't make non-interactive system. God doesn't make non-interactive system. ठीक है, कोई आदमी देखिए चुप रहता है बहुत ज़्यादा, तो चुप रहता है इसका मतलब ये नहीं कि वो नॉन इंटरैक्टिव है, वो मतलब इंटरैक्ट नहीं करना वो एक अपना पॉलिसी बना लिया, वो अंदर से इंटरैक्टिव है। अंदर से जैसे हम कई बार देखिए एरोप्लेन में सफ़र करते हैं, ठीक है, तो हम तो हर देखिए लेवल पे सफ़र किए, हम जनरल डब्बा में भी सफ़र किए हैं जब बहुत कम पैसा होता था, फिर <clears throat> मतलब स्लीपर में भी सफ़र किए, स्लीपर में ट्रेन में भी बड़ा सारा कैटेगरी है ना, जनरल, स्लीपर और third AC, fourth, second AC, first AC, फिर एरोप्लेन है। तो हमने देखा कि आप देखेंगे जनरल डब्बा में लोग बहुत बतियाता है, जर्नी का पता ही नहीं चलता है, ठीक है, वहाँ दिखता है कि आदमी इंटरेक्टिव है। जैसे जैसे ऊपर जाएंगे बंदा लोग जो है कम इंटरेक्ट करता है, ठीक है, कम इंटरेक्ट करता है, इसका मतलब ये नहीं कोई इंटरेक्ट वो, वो मतलब अंदर से बात नहीं करना, तो वो बात करना चाहता है लेकिन उसको लगता है कि बात करने से हम छोटा हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन एक बार उससे बात करने लगा तो खूब बात करेगा। इवन एरोप्लेन में देखिए सब एकदम चुप ऐसा बैठा रहेगा, लग रहा है जैसे कि मतलब अजीब सा, मतलब अजीब सा ऐसे, बगल वाला ही नहीं बात नहीं करेगा, लेकिन एक और उससे बात करना चालू कर दो तो खूब बात करेगा। वो सोचता है कि हम स्टार्ट करेंगे तो हम छोटा हो जाएंगे, क्योंकि भाई देखिए बड़ा आदमी होते जाता है, पैसा होते जाता है, तो लोग सोचता है कि मतलब बात करने से हमको लोग छोटा ट्रीट करेगा, बट एक बार बात करने लगे तो खुल के खूब बात करेगा लोग, ठीक है। तो मतलब आ, अंदर से इंटरेक्टिव है लेकिन बाहर अपना एक पॉलिसी बना लिया कि हम नहीं, हम इंटरेक्ट नहीं करेंगे तो हम थोड़ा बड़ा कहलाएंगे, ऐसा नहीं है। देखिए तो कहने का मतलब है कि हर सिस्टम जितना भी नेचर ने बनाया सब इंटरेक्टिव सिस्टम बनाया है। अगर हम थोड़ा सा करेक्टराइजेशन करें इस टाइप का सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स का, तो सिस्टम ऑफ पार्टिकल जितने भी नेचर ने बनाया, नेचुरल सिस्टम ऑफ पार्टिकल है, वो सब इंटरैक्टिव है। You have the interaction, you have the interaction, और यही इंटरेक्शन समझना हमें हमारा physics का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है। समझ? इसी इंटरेक्शन को समझना physics का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है। जितना बढ़िया ये इंटरेक्शन समझ जाएंगे उतना बढ़िया मतलब हम लोग physics पढ़ लिए किसी भी सिस्टम का। तो the sole objective of reading, studying any system, any natural system is to study interaction. Once you know about interaction, you know the various physical attributes of the system. अब interaction से क्या होगा? As a result of interaction, you have, uh, two things coming up. One is force. देखिए क्लासरूम असेंबल होता है, पहला दिन सब एक दूसरे को नहीं जानते हैं, over a period of time आपस में एक दूसरे को लोग जान जाते हैं, ठीक है, आपस में एक दूसरे को लोग जान जाते हैं, तो कई लोग मित्र बन जाते हैं, फोर्स, अट्रैक्टिव फोर्स। कई लोगों का बिल्कुल नहीं पड़ता है तो दूर दूर रहते हैं, तो रिपल्सिव फोर्स हो गया, ठीक है। तो मतलब फोर्स जनरेट होगा। Friendship and hatred, love and hatred physics में सेम थिंग है, बट चेंज ऑफ साइन।
It's only change of sign. वो उसका जो जीनेसिस है वो इंटरेक्शन से ही होता है। आप एकदम से किसी को बिना जाने थोड़ी कहेंगे बहुत गंदा आदमी है, नहीं, पहले इंटरेक्ट करेंगे फिर कहेंगे नहीं बहुत गंदा है, ठीक है। या किसी को ये थोड़ी बोल देंगे कि भाई ये बहुत अच्छा मित्र है, अरे तुम कहाँ थे यार आज तक, ऐसा नहीं बोलोगे। First you will interact and you will interact over a period of time and then you will conclude कि you are good friend of mine. तो, तो सब कुछ जो है इंटरेक्शन का आउटकम है। जो love and hatred, friendship and, uh, enmity, they are all the outcome of interaction over a period of time, of course, ठीक है। नेचर में थोड़ा जल्दी आता है, लेकिन, uh, रियल लाइफ में it take time, over a period of time interact करते हैं, फिर फोर्स जनरेट होता है। Interaction also give rise to one more thing, that is the configuration. जो 10 दिन बाद क्लासरूम का, आ, वो निकल के आता है, अरेंजमेंट निकल के आता है, वो कोई आर्बिट्ररी अरेंजमेंट नहीं होता है, वो कोई आर्बिट्ररी अरेंजमेंट नहीं होता, वो कॉन्फ़िगरेशन का, ओ, सॉरी, इंटरेक्शन का आउटकम होता है। इंटरेक्शन का आउटकम होता है, एक फिक्स अरेंजमेंट हो जाता है over a period of time, interact करेंगे उसका एक अरेंजमेंट निकल के आएगा, उसको हम लोग कहेंगे कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो फोर्स तो अपने आप में एक फिजिकल क्वांटिटी है। Configuration is characterized by what we call potential energy. Configuration is characterized by what is we call potential energy. Energy क्यों बोलते हैं इसको वो देखेंगे हम लोग, how, how come it is energy, ठीक है, we'll see that. और हम लोग, अ, देखते हैं कि कैसे इसको हम लोग मेजर करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो देखिए हम लोग को निकालना है potential, uh, energy of the system of particle for the given configuration. Potential energy of system of particle for the given configuration. तो before we find a potential energy of system of particle for given configuration, उसके पहले हम लोग we will try to find out the configuration of the same system for which potential energy is zero. समझिए बात को, गिवन कॉन्फ़िगरेशन का पोटेंशियल निकालना है हम लोग को। तो <clears throat> इसके पहले हम लोग को पहले देखना होगा कि कौन सा ऐसा कॉन्फ़िगरेशन है सेम सिस्टम का, कौन सा ऐसा कॉन्फ़िगरेशन है सेम सिस्टम का जिसका पोटेंशियल एनर्जी हम लोग जीरो असाइन कर सकते हैं। जैसे मान लो कोई बोलेगा कि ये पेन का डिस्टेंस निकालो, तो पहले हम लोग बोलेंगे ना कि रेफरेंस बताओ कहाँ पे हम डिस्टेंस को जीरो लेंगे, कहाँ पे एक्स इक्वल टू जीरो लेंगे। Once we define x equal to zero, वहाँ से फिर हम डिस्टेंस मेजर करते हैं। ऐसे ही यहाँ पे हम लोग को एक रेफरेंस कॉन्फ़िगरेशन डिफाइन करना पड़ेगा, वो कॉन्फ़िगरेशन जिसका पोटेंशियल जीरो हम लोग असाइन कर सकते हैं, ठीक है। We'll try to find out the configuration of the system particle for which we can assign zero potential energy, right. तो, अ, What can be that configuration? कौन सा ऐसा अरेंजमेंट होगा, कौन सा ऐसा अरेंजमेंट होगा पार्टिकल्स का जिसको हम लोग जीरो potential energy असाइन कर सकते हैं? कॉन्फ़िगरेशन ऑफ जीरो पीई कौन सा होगा? देखिए <clears throat> कॉन्फ़िगरेशन इंटरैक्शन का आउटकम है, कॉन्फ़िगरेशन जो है इंटरैक्शन का आउटकम है। तो हम लोग वो कॉन्फ़िगरेशन देखा जाए जहां पे इंटरैक्शन नहीं हो रहा है। What can be the configuration of system where interaction negligibly small? देखिए यूजुअली इंटरैक्शन जो है इट इज इनवर्स, इंटरैक्शन जो है distance का इनवर्स फंक्शन होता है। Interaction is inverse function of distance, मतलब distance स्क्वायर भी हो सकता है, distance क्यूब भी हो सकता है। मतलब इंटरैक्शन हमेशा ही आप देखें, जो भी बेसिक इंटरैक्शन है, जो भी आपका बेसिक इंटरैक्शन है, बेसिक इंटरैक्शन मतलब, uh, electromagnetic interaction, gravitational interaction, strong force, weak force, you will find that they are inverse function of distance. क्योंकि देखिए इंटरैक्शन हमेशा ही एक्सचेंज ऑफ पार्टिकल से होता है। जैसे मान लो दो, अ, बड़े ऑब्जेक्ट इंटरैक्ट करना है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है दो स्टार्स के बीच में, they will be exchanging gravitons, वो ग्रेविटोन एक्सचेंज करते हैं। मतलब जो क्वांटम थ्योरी है इंटरैक्शन को, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक दो चार्जेज आपस में इंटरैक्ट करेंगे, they will be exchanging photons. When two nucleons are interacting, they are exchanging mesons, right? Pi, pi minus, pi zero. And when the two, uh, uh, when, when you have weak interaction, you have intermediate vector bosons. So physics में जितने ही basic interaction हैं, when the two particle interact, they exchange particles, they exchange particle, उनको exchange particle बोलते हैं। Even हम लोग भी interact करते हैं तब भी हम लोग exchange करते हैं। जैसे हम लोग मान लो बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो हम लोग क्या एक्सचेंज कर रहे हैं? We are exchanging some knowledge, some ideas, some thoughts, ठीक है। दो लोग आपस में इंटरेक्ट करेंगे, they will be exchanging some ideas, some thoughts, some material also, right. तो हमेशा ही exchange takes place through exchange. तो अगर इस चीज़ को आप समझते हैं तो आपको ये बहुत क्लियर होगा कि वो एक्सचेंज जो है स्ट्रॉन्गर होगा अगर पार्टिकल पास पास होंगे, और वो वीकर होगा अगर पार्टिकल दूर होंगे। तो if you believe in exchange theory of these, uh, forces, then interaction is inverse function of distance. Distance कम होगा, the exchange of particles should be stronger, ठीक है। जो, अ, पायोन का एक्सचेंज, पायोन का एक्सचेंज है या ग्रेविटोन का एक्सचेंज है वो स्ट्रॉन्गर होगा, and when they go far the exchange would be weaker. So जितने भी बेसिक इंटरेक्शन है वो distance का इनवर्स फंक्शन है। And once we know this, we can now tell कि <clears throat> the configuration where all these particles are lying at infinity, the configuration <coughs> where <coughs> all the particles are lying at infinite distance from each other would be a configuration to which I can assign 0 P. नहीं, the configuration where <coughs> configuration where the particles are lying at infinite distance from each other, configuration where the particles are lying at infinite distance from each other would be a configuration of 0 P, right? So since inverse interaction is inverse function of distance, तो distance दूर दूर रहेगा तो particle के बीच का interaction भी weak रहेगा. So the, the configuration of 0 PE would be a configuration where the particles are lying at infinite distance from each other, interaction would be negligibly small, and to that I can say we can assign potential energy is equal to 0. Once you find out the configuration of zero potential energy, then <clears throat> we can define the potential energy of the given configuration as the work done by external agency in bringing these particles from configuration of 0 PE to existing configuration such that none of the particle is ever accelerated. ठीक है, हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। We define first configuration of zero potential energy and then we define the potential energy for the given configuration. देखिए, potential energy of system of particles for is given configuration is numerically equal to the work done by external agency in bringing the particle from configuration of <clears throat> zero potential energy to its, uh, existing configuration such that none of the particle is ever accelerated or they remain in the state of quasi-static equilibrium. ठीक है, ये डेफिनेशन हो जाएगा। एक बार आप कॉन्फ़िगरेशन ऑफ जीरो पी निकाल लेंगे तो आप एग्जिस्टिंग कॉन्फ़िगरेशन का potential energy निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? It is equal to the work done by external agency in bringing the particles from configuration of 0p to its existing configuration such that none of the particle is ever accelerated or they remain the state of quasi-static equilibrium. Quasi-static equilibrium पे मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हैं उसको, ठीक है। How we bring the particle without accelerating, I have discussed in great detail, right, through an example also. तो, uh, this is the definition. अगर आप इस सिस्टम का गिवन कॉन्फ़िगरेशन का पोटेंशियल निकालना चाहते हैं तो आप पहले इस सिस्टम का वो कॉन्फ़िगरेशन निकालिए जहाँ पे हम लोग उसको पोटेंशियल जीरो असाइन कर सकते हैं। वो, वो कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? वो कॉन्फ़िगरेशन होगा where the particles are lying at infinite distance from each other. If I assume, uh, interaction to be inverse function of distance, और फिर वहाँ से एक एक पार्टिकल को लेके आना है एग्जिस्टिंग पोजीशन पे, ठीक है, उसमें जो भी वर्क डन होगा that would be the potential energy for the given configuration, for the given configuration, ठीक है। इस तरह से हम लोग पोटेंशियल डिफाइन करते हैं। अब potential energy का दो चीज़ है, एक तो उसका मैग्नीट्यूड और दूसरा साइन, डायरेक्शन नहीं, ये तो स्केलर क्वांटिटी है ना, एनर्जी स्केलर क्वांटिटी होता है। बट पोटेंशियल का मैग्नीट्यूड क्या सिग्निफाई करता है और डायरेक्शन क्या सिग्निफाई करता है, सॉरी डायरेक्शन बोल रहा है, साइन क्या सिग्निफाई करता है। देखिए, magnitude signifies the strength of interaction and direction signify, sorry, sign signifies the nature of interaction. देखिए, जितना ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा एग्जिस्टिंग कॉन्फ़िगरेशन असेंबल करने में, वही उसका, अ, उतना ही स्ट्रांग इसका मतलब इंटरेक्शन है। जैसे मान लो सन है और अर्थ है, ठीक है, अब देखिए सन अर्थ ऐसे, अब इस, इसका मान लो अगर हम लोग potential energy का बात करें, ठीक है, तो इसका एग्जिस्टिंग कॉन्फ़िगरेशन है, मान लो आर डिस्टेंस पे है, ठीक, आर डिस्टेंस पे है। अब इसका कॉन्फ़िगरेशन ऑफ जीरो पी क्या होगा? यहाँ पे ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन है, gravitational interaction is inverse, following inverse square law, ठीक है। तो the configuration of zero P would be a configuration when sun and earth are lying at infinite distance from each other. मान लो ये इन्फिनिटी है, अगर अर्थ यहाँ होता है तो that would be a configuration of zero P. So we can find out the gravitational potential energy by calculating the work done by external agency in bringing Earth from infinity to existing position. Infinity to existing position. अब अर्थ को अगर मान लो यहाँ से यहाँ लेके आते हैं and we try to calculate the work done, ठीक है। So while I bring this earth, जब अर्थ को हम लोग लेके आ रहे हैं तो sun would be attracting earth in this direction, ठीक है। तो एक्सटर्नल एजेंसी फोर्स किधर लगाएगा? एक्सटर्नल एजेंसी फोर्स उल्टे डायरेक्शन में लगाएगा। क्यों? क्योंकि हम लोग जब अर्थ को लेके आना है तो इसको एक्सेलरेट नहीं करना है, ठीक है। अगर एक्सटर्नल एजेंसी उल्टे, मतलब एक्सटर्नल एजेंसी का फोर्स और सन का फोर्स ऐड होकर जीरो हो जाएगा, तभी, तभी एक्सेलरेशन नहीं होगा ना, बिकॉज देखो डेफिनेशन में लिखा हुआ है while you bring this particle you should not accelerate it. So when you are bringing earth from, uh, infinity to given position, then in that case you must apply force Fext such that Fext plus force which sun applies goes to 0, or Fext will be equal to minus of F. Work done क्या हो जाएगा? Potential energy is equal to the work done by external agency in bringing earth from infinity to given position. So that will be Fext dot displacement dot dr. अब FEXT किस पे डिपेंड कर रहा है? FEXT डिपेंड कर रहा है आपका F पे, ठीक है। तो FEXT would be high if F goes high, means अगर इंटरेक्शन स्ट्रांग है तो आपको अधिक फोर्स लगाना पड़ेगा। External agency has to apply more force, and when FEXT is high, your potential energy will be high. तो जो potential energy का मैग्नीट्यूड है, अगर F E ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ रहा है, अगर मान लो इसको यहाँ से यहाँ लाने में हमें अधिक फोर्स लगाना पड़ रहा है, इसका मतलब work done will also be high and that means potential energy will also be high. तो जो potential energy का मैग्नीट्यूड है वो स्ट्रेंथ ऑफ इंटरेक्शन बताता है, tells you the strength of interaction. And direction क्या बताएगा? देखिए FEXT इस डायरेक्शन में है और डिस्प्लेसमेंट उल्टे डायरेक्शन में है, तो एफ ई एक्स टी और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन 180 डिग्री अपोजिट है। तो उस केस में F E X T and D R would be lying in F E X T और डी आर नहीं डी एल लिख देते हैं सपोज करो डिस्प्लेसमेंट, तो एफ ई एक्स टी और D L they are lying in different displacement towards, uh, sun है और फोर्स जो एक्सटर्नल एजेंसी लगा रहा है अवे फ्रॉम द सन। उस केस में this, uh, dot product would be negative and potential energy would be negative. तो जहाँ पे अट्रैक्टिव फोर्स है वहाँ पे potential energy नेगेटिव है, मतलब नेचर ऑफ इंटरेक्शन अगर अट्रैक्टिव है तो potential energy नेगेटिव हो रहा है। यही देखिए, अगर मान लो हम लोग रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट का बात करें, you have gold foil nucleus and you have the alpha particle, right? So इनका भी कॉन्फ़िगरेशन ऑफ जीरो पी क्या होगा when alpha particle is at infinity, right? ये मान लो डिस्टेंस आर, इस कॉन्फ़िगरेशन का हमें मान लो निकालना potential energy. अब देखो when you are bringing this alpha particle from, uh, infinity to given position, तो उस केस में गोल्ड फॉइल न्यूक्लियस क्या करे, इसको रिपेल कर रहा है। तो if you want to bring it from infinity to this position, your F E X T would be in this direction and displacement is also in the same direction. Displacement is also in the same direction. So F E X T and displacement, they are lying in same direction. So this dot product would be positive. ठीक है, तो जहां रिपल्सिव फोर्स है वहां potential energy पॉजिटिव हो रहा है। ठीक है, तो साइन जो है वो नेचर ऑफ इंटरेक्शन बता रहा है और <coughs> जो मैग्नीट्यूड है वो स्ट्रेंथ ऑफ इंटरेक्शन बता रहा है। ये फोर्स जितना हाई होगा, एफ ई एक्स टी कितना लगाएगा, जितना गोल्ड फॉइल न्यूक्लियस उसको रिपेल कर रहा है। F E X T will always be equal to minus of F, be it repulsive force or attractive force. So you understand this thing? The magnitude tells you the strength of interaction, direction, sign tells you about the nature of interaction. I am telling every time direction. Energy has no direction. Energy is a vector quantity. Sorry, scalar quantity. Okay. अब देखिए, मैंने शुरू में आपको बोला था कि potential energy characterize a configuration. I told you potential energy characterizes configuration. यहाँ पे हम लोग निकाल सकते हैं, पोटेंशियल लिखा ही है तो इसको निकाल ही लो। एफ ई एक्स टी क्या हो जाएगा, minus of F D L S call D R, I हो जाएगा minus G M by R square E R dot D R. ठीक है, सो इन्फिनिटी टू आर ये निकल जाएगा आपका। ये पहले भी निकाले हैं लोग सेंट्रल फोर्स पोटेंशियल वाले टॉपिक में ना। This is minus G M by R.
ठीक है। अब देखिए मैंने बोला कि potential energy characterize configuration, मतलब कॉन्फ़िगरेशन को करेक्टराइज कर रहा है। इसका मतलब क्या हो गया? इसमें बोलते हैं your marks characterize intelligence. Exam में आपका जो मार्क्स है वो आपके इंटेलिजेंस को करेक्टराइज कर रहा है। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हुआ कि अगर मार्क्स हाई है तो you are more intelligent, if marks goes up your intelligence increases, if marks goes down your intelligence falls. ठीक है, तभी हम बोल सकते हैं ना your marks characterize intelligence. ठीक है, मतलब when your intelligence varies your marks also vary. ठीक है, so I can say marks characterize intelligence, right. Exam में नंबर आ रहे हैं वो आपके इंटेलिजेंस को करेक्टराइज कर रहा है। हालांकि इस बड़ा डिबेटेबल टॉपिक है ये, ठीक है, बट स्टिल कैरेक्टराइजेशन का मतलब यही हुआ ना कि एक अगर चेंज हुआ तो दूसरा भी चेंज हुआ, कैरेक्टराइज करने वाला चीज़ वो बदलेगा। इसका मतलब है कि अगर कॉन्फ़िगरेशन चेंज होगा तो potential energy बदलेगा और वाइस वर्सा भी, potential energy चेंज हो रहा है तो यानी कॉन्फ़िगरेशन बदला है। ठीक है, पोटेंशियल बदल रहा है मतलब कॉन्फ़िगरेशन कहीं ना कहीं बदल रहा है आपका। ठीक है, यहाँ भी देख सकते हैं पोटेंशियल देखिए आर का फंक्शन है। ठीक है, अगर इस अर्थ का position चेंज करता है, अगर अर्थ अपना position चेंज करता है तो पोटेंशियल बदल जाएगा आपका, potential energy आपका चेंज कर जाएगा। यानी ये जो कॉन्फ़िगरेशन है उसका फंक्शन है potential energy. When the configuration change है, कॉन्फ़िगरेशन चेंज है मतलब क्या, अगर मान लो सिस्टम ऑफ मेनी पार्टिकल है, एन पार्टिकल है, then even if one particle changes position the configuration is going to change. Configuration तो ओवरऑल अरेंजमेंट है ना as a result of interaction. तो अगर एक पार्टिकल का भी मतलब, अ, position चेंज हो रहा है तो I can say configuration changes. ठीक है, जैसे मान लो हमारा क्लासरूम है, अब क्लासरूम का मान लो पोटेंशियल निकालना हो तो क्या होगा potential energy, मतलब पहले हम लोग क्लासरूम का वो कॉन्फ़िगरेशन प्रेडिक्ट करेंगे जिसमें, जिसका पोटेंशियल जीरो है, वो कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तो ये सारे स्टूडेंट दूर दूर होंगे, they are not knowing each other, they are all strangers, that will be configuration of zero P. और उसके बाद जो एफर्ट पुट किया कोचिंग वालों ने या जो भी एडवर्टीजमेंट जो भी है, तो वो डेमो क्लास हो गया, ये सब एफर्ट पुट किया to, uh, bring it in given configuration. Then over a period of time teacher teaches the students, that he also does work, and then you have a configuration of classroom. ठीक है, अब मान लो उस वो वर्क डन मान लो, uh, if the P of the classroom is say minus one thousand joule, why minus sign? Because people are not running away, they are, the, the interaction is attractive. ठीक है, people are, door is open, people are not going away, so they are sitting in the classroom, that means, uh, potential is negative. ठीक है, अट्रैक्टिव इंटरेक्शन है। ठीक है, माइनस साइन शोज की इंटरेक्शन अट्रैक्टिव है। इफ दे आर, मतलब क्लास में मान लो बच्चे फ्री हैं बाहर जाने के लिए, they are going, they are free to run away, and even if they are not running away, they are sitting in the classroom studying, that means the interaction is attractive. I can conclude it. ठीक है, कि इंटरेक्शन जो है अट्रैक्टिव है, माइनस साइन दे दिया हमने।
हजार मान लो स्ट्रेंथ ऑफ इंटरेक्शन 1000 है, और ज़्यादा होगा तो और ज़्यादा हो जाएगा, 10,000 हो जाएगा अगर बहुत अच्छा इंटरेक्शन हो रहा है, बहुत स्ट्रांग इंटरेक्शन है तो। सपोज करो माइनस वन थाउजेंड है। And if there say two student sitting over here, मान लो से एक स्टूडेंट ए है और एक स्टूडेंट बी है, ठीक है, ये पूरा क्लासरूम है मान लो, and I they are sitting, they are good friend, right, and there are many students over here say in the classroom, right. अब मान लो if I want to change the configuration, if I tell A to go away and sit here, मानेगा? अगर कोई फ्रंट बेंच पे बच्चा बैठता है और उसको हम बोले कि तुम पीछे जाके बैठ जाओ, will he agree? No, he won't agree, क्योंकि जो जहां बैठा है वो आर्बिट्ररली नहीं बैठा है, वो इंटरेक्शन का आउटकम है, वो आसपास के लोगों से घिरा हुआ है तो उनसे अट्रैक्टिवली इंटरेक्ट कर रहा है, तभी वो वहाँ रोज बैठ रहा है ना। कोई भी बंदा अगर क्लासरूम में एक पर्टिकुलर position में बैठ रहा है तो वो कोई आर्बिट्ररी position उसका नहीं है, वो position उसका आउटकम ऑफ इंटरेक्शन की वजह से आया है, ठीक है, आउटकम ऑफ इंटरेक्शन की वजह से आया है, तो वहाँ पे आर्बिट्ररली नहीं बैठा हुआ है, he is sitting because his friends are surrounding him, right? And if I tell that person to go on the back side, he won't agree. Now, even if I want to change his position, what I will do? I'll do some work. हम उसको समझाएंगे कि पीछे बढ़िया रहेगा, तुम और भी काम कर सकते हो, you will be free, you won't be in the front of, uh, in the eyes of teacher. तो अगर मान लो <clears throat> फिर भी अगर मान लो हम ए को इसका position यहाँ से यहाँ शिफ्ट करना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा? उस केस में हमें इस पे फोर्स लगाना पड़ेगा। और फोर्स कितना होगा? वो फोर्स जितना भी इसका इंटरेक्शन सराउंडिंग से हो रहा है, जो भी इसका इंटरेक्शन सराउंडिंग से हो रहा है, तो उसका जो नेट फोर्स है, net force of interaction with his surrounding, उसके इक्वल और डायरेक्शन में उसके ऑपोजिट, मतलब इसको फ्री करना पड़ेगा ना इसके सराउंडिंग से, है ना, इसको थोड़ा <clears throat> हम लोग को बुराई करना पड़ेगा कि बी बहुत खराब है, पढ़ने में कमजोर है, ठीक है, और आसपास के लोग भी ठीक नहीं हैं। इस तरह से हमें इस पर एक फोर्स लगाना पड़ेगा। I have to apply a force which will be, वो एक्सटर्नल फोर्स होगा, which will be equal to the force of interaction which he has with the surrounding and opposite to it. मतलब वो अगर अट्रैक्टिव है तो हमें वो रिपल्सिव की नहीं, खराब है ऐसा बोलना पड़ेगा, ठीक है। तो उतना फोर्स लगा के फिर हमें इसको डिस्प्लेस करना पड़ेगा और यहाँ लेके जाना पड़ेगा। कहने का मतलब ये है कि इसको यहाँ से यहाँ शिफ्ट करने में हमें वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि जो जहाँ बैठा है वो आर्बिट्रली नहीं बैठा, वो आपस में इंटरेक्ट कर रहा है, वो इंटरेक्शन का आउटकम है, वो आसपास के लोगों से इंटरेक्ट कर रहा है, अट्रैक्टिवली इंटरेक्ट कर रहा है। तो उसको फ्री करने के लिए, उसको एक जगह से दूसरे डिस्प्लेस करने के लिए I have to do work.
ठीक है। और जो हम वर्क करेंगे, वर्क करने के बाद उसका फिर position चेंज हो जाएगा, यानी कॉन्फ़िगरेशन बदल गया। तो whatever work I have done in changing the position of A to this place, that work will get added over here and will give you the final potential energy. अगर initial potential minus 1000 joule है तो final potential energy would be the, uh, work which I would be doing in displacing this object from here to here, that will get added to the initial potential energy and you will get the final potential. तो मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आप position change कर रहे हैं तो potential बदल जाएगा। Whatever work I have to do in changing the configuration, initial configuration to final configuration, that work will get added to the initial potential energy and you'll get the final potential energy. Same thing happens in solar system also. अगर मान लो सन है और अर्थ चक्कर काट रहा है और हम कहें अर्थ को तुम प्लूटो के पास चले जाओ, जाएगा? नहीं जाएगा। अगर इसको हम चाहते हैं प्लूटो के पास जाए तो उसके लिए हमें इस पे वर्क करना पड़ेगा। ये सन से इंटरेक्ट कर रहा है, जितना फोर्स सन लगा रहा है इस पे उसके इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स लगाते हुए हमें इसको डिस्प्लेस करना पड़ेगा। And while I do this displacement, I do work on the system, और वो वर्क आपका इनिशियल पोटेंशियल एडअप हो जाएगा and you will get a final potential energy of the final configuration. तो कभी भी आप कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करते हैं, you need to do work, right? You need to do work. For example suppose करो ये spring mass system है, ठीक है, ये spring mass system है। अब मान लो spring mass system का हम पोटेंशियल निकालना चाहें तो क्या होगा? इसका मान लो ये नेचुरल लेंथ है, अनस्ट्रेच्ड लेंथ है, नेचुरल लेंथ है, यहाँ पे इक्विलिब्रियम position पे है सपोज करो, ठीक है। तो, अ, इस समय इस पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है, so this would be a configuration of zero potential energy, this would be a configuration of zero potential energy, ठीक है। अब मान लो हम कहें कि यहाँ पे डिस्प्लेस कर दिया हमने इसको, एक्स स्ट्रेच कर दिया, अब क्या होगा उस केस में हमें एफ ई एक्स टी इस डायरेक्शन में लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब as you displace the body from initial to final position, ये पहले तो हम लोग इसका potential, absolute value of potential निकालेंगे, ठीक है। तो पोटेंशियल क्या होगा, जैसे आप डिस्प्लेस करते हैं spring इसको लेफ्ट डायरेक्शन में खींचेगा, it will, uh, pull the, uh, mass in left direction as you, uh, as you stretch this, uh, as you displace this mass. मान लो ये, ये इंटरमीडिएट position है तो spring उसको लेफ्ट डायरेक्शन में, uh, अट्रैक्ट करेगा, आपको फोर्स राइट डायरेक्शन में लगाना पड़ेगा, ठीक है। F E X T dot D R, ये वर्क डन हो जाएगा ना आपका। तो एफ ई एक्स टी आपको के एक्स राइट डायरेक्शन में, और, uh, डिस्प्लेसमेंट क्या है डी आर के vector, that is also D x i cap, तो work done is positive, right? So it should be kx square by 2. तो आप देखिए जो spring का potential energy है यानी kx square by 2, तो अगर इस mass को और डिस्प्लेस करेंगे, x को चेंज करेंगे, तो your work done also changes. You have to do some work. If you मान लो ये spring x naught stretched है, अभी इसका पोटेंशियल x naught है, और x naught से इसको चेंज करके हम मान लो x1 पे ले जाते हैं, तो उस केस में I have to do additional work, और वो वर्क यहाँ ऐड हो जाएगा, I will give, will give you the final potential energy. तो करने का मतलब है कि जब भी कॉन्फ़िगरेशन हम लोग चेंज करते हैं, I hope you understand this, थोड़ा सा फास्ट है यहाँ पे, तो जब भी हम लोग कॉन्फ़िगरेशन बदलते हैं, I have to do some additional work and that additional work which I do will get added to the initial potential energy and get the final potential energy. ठीक है, इस तरह से हम लोग potential energy को डिस्कस कर सकते हैं। Alright, we'll come to these things later on also. ठीक है, while we study conservation laws. Okay, thank you.